नगर पालिका और पंचायतों में बड़त बनाना भाजपा के लिए बड़ी चुनोती होगी क्योंकि ग्रामीड छेत्रों से चुड़े इन निकायों में सपा समझते सदसों की अच्छी खासी संक्या है ऐसी सीटों पर कबजा करने के लिए भाजपा को कड़ी मसकत करनी पर सकती है दरसल 2017 में हुए विदान सपा चुनाब में भाजपा को प्रचंट जीत मिली थी इसके बाद हुए निकाय चुनाब में भाजपा ने सोले में 14 नगर निगमों में महापौर की सीटे जीती थी लेकिन बहुत से नगर पालिका परिसदों और नगर पंचयतों में अद्यक्ष और वार्डों में सभा बसपा और कांग्रेस के निर्दलियन है भाजपा के प्रचंट जीत की रफ्तार को रोका था वहीं इस बार निकायों की संख्या भी बढ़ गई है नए मैं से जादा तर निकाय सपा के प्रभाब वाले छेतर के माने जा रहे हैं ऐसे में परिस्थितियां तब के मुकाबले इस बार जादा जटिल नजर आ रही है बीते तीन निकाय चुनाप के नतीजों पर नजर डाले तो पदा चलता है कि शहरी इलाकों यानि नगर निगमों में भले ही भाजपा सबसे आगे रही हो लेकिन कसभाई और ग्रामी इलाकों से जुणी नगर पाले का परिसदों तथा नगर पंचायतों में उसे सपा सथी में सुधार वह भी जब तब 2017 के मुकाबले राजनीतिक संभीकरण काफी बदल चुकी हैं खासतोर से मुख मंत्री विपक्षी दल सपा के परिस्थियां में 2017 के मुकाबले काफी बदली दिख रही हैं तब सपा के विधायकों की संख्या 47 ही इस बार इनकी संख्या 111 ह हो चुकी है यही नहीं सपा की जमीन मजबूत करने में पार्टी संस्थापक स्वैम मुलायम से हैं यादव के कंधे से कंधा मिलागर काम करने वाले शिकपाल से हैं यादव भी अखले से यादव के साथ हैं पिछली बार दौनों एक दूसरे के विरोध में थे साब है कि च पाबले 2022 में ज्यादा संख्या में विधायकों की जीत भी उसके पक्ष में समीकरणों को मजबूत दिखा रही है कारण यह है कि विधायक अपनी राजनीतिक जमीन मजबूत दिखाने के लिए अपने छेत्रों के नगरिया निकायों में पार्टी उमीदवारों को जीत दि नोते दी है